Global Hunger Index, वेश्विक भुखमरी के आकड़े आए हैं, 2019 के आकड़े हैं, जानना चाहेंगे, गर्व मैसूस होगा आपको, खास्तों से भगतों को, हाउडीज मोदी, गर्व होगा आपको, सुनिएगा आकड़े, लानत भेजनी है या गर्व मैसूस करना है, और हमारे पडोसी दु 117 देशों की गिंती हुई, विश्व के 117 देश, जो देश 0, 1, 2 पर खड़े हैं, 0 मतला 9 हंगर, सबसे बहतर देश हैं, वो अपनी जनता के लिए भर पेट खाना देते हैं, 117 देशों में, क्या भारत पहले नमबर पे, दूसरे, तीसरे, चोथे, पाचवे, पचासरे, सा नहीं, कहां खड़े हैं, 102 नमबर पर, भारत में भुक मरी के आकड़ों में, भारत 117 देशों में, 102 नमबर पर, खड़ा, ये 2019 के आकड़े हैं, 2018 में कहां खड़े थे, 119 देशों की गिंती में, 130 नमबर पर, 2004 में, डॉक्टर मनमोहन सिंग ने, 10 साल देश पे राज करने के बाद, जब सत्ता से बाहर हुए, 2014 में, डॉक्टर मनमोहन सिंग, तब देश में, भुक मरी के आगड़े, 2014 में कितने थे, हम कौन से स्थान पर थे, 55 नमबर पर, 2010 में, कॉंग्रेस की सरकार्थी देश के अंदर, भुक मरी में देश कहां खड़ा था, 95, 95 नमबर पर था, 2014 में 55 पर आ गए हम लोग, यानि कि हमने बहतर किया, कैसे बहतर हुआ, मनरेगा लेकर आए, महत्मा गांधी Rural Employment Guarantee Scheme लेकर आए, गाउं के लोगों को शेहरों की तरफ भागने से रोका मनरेगा ने, गाउं के अंदर ही विकास कारिये हुए, करने वाले गाउं के लोगी थे, रोजगान मिनने लग गया, विकास होने लग गया, बुकमरी के आंकड़े 95 पर थे हमारा स्थान, 2010 में, 2014 में, 55 पर आगया, पर क्या हुआ जब केंदर में मुदी सरकार आई, 2014 के बाद आंकड़े सोवे स्थान को भी हम लांकर चले गए, भुकमरी के मामले में, जारखंड के यह जूट नहीं था, चाइना कहां पर खड़ा है, भुकमरी में, 117 देशों में चाइना 25 पर है, और भारत 102 नंबर पर, चाइना ने अपने देश के अंदर भुकमरी से लड़ना सीखा, और लगातार लगातार भुकमरी से उसने लड़ना सीखा, रास्ते निकाले उसका अंजाम निकला कि चाइना 25 पर है, आये थे शी जिंपिंग जी, मोदी जी लेकर गए उन्हें, चिन्नाई में, मंदिर घु अगर मोदी जी आप शी जिंपिंग से ये पूछ लेते, कि भुकमरी में, गरीबी उलन में, आपने कैसे, कैसे उससे लड़कर आपने जीत हासिर की, तो बहतर रहता, मुझे पूरी उमीद थी, चाइना के प्रीमियर शी जिंपिंग आपको जरूर भुक से लड़ना सिखा लेकिन आपको सत्ता की भूक है, हाउडीज मोदी पर करोड़ो आपने खर्च किये, नेपाल ही पूछ लीजिए, चाइना नहीं तो नेपाल से पूछ लीजिए, भैतर है नेपाल हम से, हम अगर 117 देशों में 102 नंबर पर खड़े हैं, तो नेपाल 73, 73 नंबर पर है, उसी स से पूछ लीजिए, छोड़िये, बांगला देश से पूछ लीजिए, बुखमरी से लड़ रहा है, लेकिन हम से बहतर है, 88, 88 नंबर पर है, हम 102 नंबर पर है, शिरिलंका से पूछ लीजिए, पडोसी देश है, 66 नंबर पर है, और हम 102 नंबर पर है, पाकिस्तान, कर्जे मे है डूब रहा है कटोरा लेकर भीक मांग रहा है वो हमारा दुश्मन देश जिसे आप बताते हैं वो 94 स्थान पर है 117 देशों में 94 पर और भारत 117 में मोधी सरकार के राज में 102 में पैदान पर खड़ा हुआ है भारत कृषी प्रधान देश है इस देश में कृषी किसान आत अत्मत्याएं कर रहे हैं आए दुगनी होगी कब होगी नहीं मालूम अदानी अंबानी की दुगनी आए जरूर होगी दुगनी नहीं सो गुना बढ़ गई है किसान की आए कब दुगनी होगी मालूम नहीं किसान अत्मत्याएं कर रहा है लोग भूख से मर रहे हैं और इन पंजाब और महारास्टा को और कॉपरेटिव बैंक का हाल देखिए त्री लोग ने अपनी जान गवादी लाखों रुपया मेहनत इमांदारी का पारदर्शिता के साथ बैंक में रखा है कोई घर के अंदर बोरों में काला धन नहीं था उनके पास खुले आम बैंकों में था बताया जाता है कि आपी के बीजेपी के लोग वहां के डिरेक्टर थे लेकर भाग गए ऐसान करते हैं कभी एक हजार निकाल सकते हैं चे महीने में कभी दस हजार निकाल सकते हैं कभी पच्चेस हजार रुपया निकाल सकते हैं लोगों की कमाई का पैसा है डकैत और चोर ब में भारत 102 नंबर पे खड़ा 117 देशों की गिंती में ये दिया है देश की भाजपरमोदी सरकार ने हमें 2014 से 2019 मर्थ भक्त कहते हैं प्रशन मत करें डम हो तो हमारी आवाज को खामोश करके दिखाईए आवाज तो उठेगी सत्ता सोपी है और हमसे पूछते हैं आपके पास हल क्या है हल हमसे पूछ रहे हैं सत्ता से बहर हो जाएए हल एक नहीं हल ऐसे बहुत जादा पड़े लिखे इमानदार युआ हैं जिनके पास हल है हमारे बहुत से लोग हैं जो आपको लगातर सुझाब दे रहे हैं लेकिन आप सुनने को तयार नहीं है आपके कान में जू नहीं रेखती है आपको विदेशी दोरों से अपने प्रचार प्रसार्च से विज्यापनों से करोड़ों रुपे के humility समय है कि आपके पास समय होता तो देश में बहुत से लोग हैं चाइना बांगलादेश शृरिलंका निपाल के नेताओं से मिल रहे हैं पूछ लीजिए उनी से और कहते हैं प्रधान मंतरी से कैसे बात करती हैं कुं बनाता है प्रधान मंतरी तरे जनता बनाती है देश की प्रदान मंत्री चुनाव में गड़ गड़ाते हैं इस आम गरीब जनता किसान के पैरों में करके गड़ गड़ाते हैं भीक मांगते हैं वोटों की और जब वही जनता आपको इतने उच्पद पर बिठा देती और प्रशन करती है तो आप हमसे हमारी उकात हैसियत पूछने लग जाते हैं बिल्कुल यह गरीब की अवाज बनकर बोल रही हूं असी रुपे प्यास अरे गरीब प्यास तोड़कर रोटी खाता था वो भी असी रुपे तमाटर साथ रुपे अलका लामा को फरक नहीं पड़ेगा आपके मंत्रियों को भी फरक नहीं पड़ेगा हम लोगों के घर जितनी मर्जी महंगाई हो जाए हम फिर भी अच्छा खाना खा लेंगे चिंता उनकी है जिनके रोजगार चले गए चिंता उनकी है जिनकी बेंकों का पैसा लुट गया चिंता उनकी है जहाँ पर किसान आत्मत्याएं कर रहा है चिंता उनकी है जहाँ पर दरे मात पदपे बैठे ऐगर उस शक्स को अपने पद की गरिमा जिम्मेदारियों का एहसास नहीं है तो आपको भी परवा करनी की जुरूरत नहीं है आपको भी परवा करने की जुएतनी में देश के लोगों को कहूंगी वीडियो शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा ये भुक मरी के आकड़े जो आज आए हैं नकार तो सही जब हमारे नॉन प्रॉफिट ये और्गनाइजेशन एक जर्मनी और आईरलेंड की है इसी तरह की वि के तब हम प्रच्वार कर रहे हैं इंस्ट्राग्राम पर मोदी जी ने अमेरिका के डोनल्ड ट्रम को पिछाड दिया अब ये लानत है तुम लोगों पर दो कोड़ी के हो तुम लानत है तुम लोगों पर इंस्ट्राग्राम पर प्रधान मंत्री मोदी जी ने डोनल्ड ट् बहतर रुपया डॉलर पहुच गया है उसका जिकर आप नहीं करते हैं कि आपने उन्हें इंस्टाग्रम पर पिछाड़ा हुआ है तो अमेरिका के डॉलर ने आपके रुपय को धरातर पर लाकर दफ्न करने पर बहतर रुपय ले आएं जिसका असर पूरी महंगाई पर आ रह बेरोजगार हो रहे हैं डस्टियों में उध्योगों में जो है ताले लग रहे हैं माफी चाहूंगी पांच मिनट का हाता शायद पांच मिनट से जादा हो गया लेकिन 800 लोग जो अभी हैं सचाई लगे दर्द हो उन गरीब भुखमरी को पोशन के शिकार बच्चे 130 करोड का भारत जानते हैं आबादी बढ़ेगी जुरूरते बढ़ेंगी लेकिन जवाब दें जिम्मेदारी से क्या सरकारे मों मोड लेंगे नहीं हल सत्ता छोड़ देजिए बहुत लोग बैठें इस देश में जो इस देश को चलाना इमानदारी के साथ समस्या को हल देना जानत जेहिं जेहिं जेहिं